स्वागत आप सभी का नमस्कार मैं हूँ प्रीती सिंग आप देख रहें खबर दो पहर आईए शुरुआत करते हैं मुख्य समझारों के साथ गोवा के मुख्य मंत्री और पूर्वरक्षा मंत्री दिवंगत मनोहर परिकर का राजगी है सम्मान के साथ अन्तिम संसकार आज शाम प्रधान मंत्री नरींद्र मोदी समेट कई हस्तियां होंगी शामिल देवंगत नेता की संबान में राश्ट्री ये शोग गोवा में साथ दिन का राजगी ये शोग जन नेता परिकर को पनजी में श्रद्धा सुमन अरपित करने के लिए उम्राजन सहलाब केंद्रिय मंत्री मंदल की बैठक में शोक प्रस्ताव पारित दो मिनिट का मौन राष्ट्रपती उपराष्ट्रपती और प्रधान मंत्री समेथ जानी मानी हस्तियों ने जताया गहरा दुख बाद बीजीपी केंद्रिय चुनाव समिते के बैठक समेथ सभी कारिक्रम रद चुनाओ प्रचार के लिए गंगा यात्रा पर निकली कॉंग्रिस महासचे प्रियंका गांधी, मायवती का कॉंग्रिस पर निशाना, कहा उत्तर प्रदेश में सभी सीटों पर उम्मीदवार उतानने को स्वतंत्र कॉंग्रिस लोग सभा चुनाओ के पहले चरण के लिए दिसूचना के साथ ही नामानकन की प्रक्रिया शुरू पहले चरण में 20 राज्यों के इंक्यानमे सीटों के लिए 11 अप्रेल को मतदान, आंधर प्रदेश, सिक्किम, अरुनाचर प्रदेश, विधान सभा की सभी सीटों और ओडिशा के 28 सीटों के लिए भी आज से नामानकन शुरू विधेश मंतिर सुष्मा स्वराजने की मालदीव के राश्पती इबराहिम मुहमद सोली से मुलाखात, आपसे हितों से जुड़े मुद्दों पर चर्चा, दोनों देश, वीजा, विकास परियोजना और अक्षे उज्जा के क्षेतर में सहयोग बढ़ाने पर सहपर बेदाग, चवी और जनप्रिया नेता मनुहर परिकर अब हमारे बीच नहीं रहें, उनके निधन पर पूरे देश में शोक की लहर है गोआ के मुख्य मंत्री और पूर्वरक्षा मंत्री मनुहर परिकर को आज शाम पाच बजे अंतिम विधाई दी जाएगी उनका पूरे राज़किय सम्मान के साथ अंतिम संसकार किया जाएगा दिवंगत नेता के सम्मान में आज देश भर में राष्ट्रिय शोक है उनके सम्मान में राष्ट्रिय ध्वज आधा जुका है गोआ में भी साथ दिन के राज़किय शोक का ऐलान किया है उनका पार्थिफ शरीर पनजी में बीजेपी मुख्याले में रखा गया के इंद्रिय मंत्री नितन गड़करी समेट कई लोग उन्हें शृद्धाजली देने पहुँचे मनहोर परिकर के पार्थिफ शरीर को कला अकैडमी भी ले जाए गया जहां उन्हें शृद्धाजली देने के लिए जन सैलाब उमर रहा है लोग अपने प्रियानेता के आकरी दीदार को बेताब दिखे शाम चार बजे कला अकैडमी से मीरा मार तक उनकी अंतिम यात्रा निकलेगी और शाम पाज बजे पूरे राजगिये सम्मान के साथ उन्हें अंतिम विदाई दी जाएगी इस मौके पर प्रथान मंत्री नरींद्र मोधी, केंद्री ग्री मंत्री राजनात सिंग समेट कई हस्तियां शामिल होंगी मंकेंद्री मंत्री मंडल ने गोवा के मुख्य मंत्री मनोहर पारिकर के निधन पर शोख प्रस्ताव पारित किया साथ ही दो मिनट का मौन रखकर शृद्धान जली अर्फित की मनहोर परिकर के निधन के बाद BJP के इंद्रिय चुनाव समिती के बैठक समेथ आज होने वाले BJP के सभी आधिकारिक कारिकरम रद्ध कर दिये गए साधगी के प्रितीक मनहोर परिकर का लंबी बिमारी के बाद कल देट शाम निधन हो गया चार बार गोवा के मुख्यमंत्री रहे 63 वर्स परिकर लंबे समय से कैंसर से जूज रहे थे उनका इलाज अमेरिका के अलावा दिल्ली स्थित एम्स और मुंबई के एक निजी अस्पताल में चल रहा था वो आई आई टी से पास पहले इंजीनियर थे जो किसी भी राज्य के मुख्यमंत्री बने मरोपरकर के शख्सियत सबसे जुदा थी वो एक कुशल रणनी तीकार थे और अपने सिध्धान्तों पर अडिग रहने वाले इंसान थे काम के प्रती उनके समर्पण का अंदाजा इसी बात से लगाए जा सकता है कि बीमारी से पीडित रहने के बावजूद वो अंतिम समय तक देश और गोवा की सेवा करते रहे कुवा के मुख्य मंतरी मनोहर पारिकर के निधन पर देश भर में शोक की लहर है उनके निधन पर राश्ट्रपती उपराश्ट्रपती प्रधान मंतरी समेथ राजडिते खस्तियों ने गहरा शोक जताया है राश्पती रामनात कोविन ने ट्वीट किया कि मनोहर पारिकर ने ध्रनता और गरिमा से अपनी बीमारी का सामना किया सार्वजनिक जीवन में सत्य निष्ठा और समर्पन के पृतीक रहे परिकर ने गोवा की और भारत की जो सेवा की है वो हमेशा याद रखी जाएगी उप्राश्पति अम्वेंगा एनाइडू ने मनहोर परिकर के निधन पर शोक व्यक्त किया है उप्राश्पति ने ट्वीट किया कि परिकर के निधन से सामाने रूप से राष्ट और विशेश रूप से गोवा ने अपने चहेते पुत्र को खो दिया उप्राश्पति ने परिकर के परिवार के प्रती समवेद ना प्रकट की है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने ट्वीट करते हुए कहा कि मनोहर पारिकर एक अद्वितिय नीता थे एक सक्ची देश भक्त और असाधारन प्रशासक वो सभी की प्रशंसा करते थे प्रश्ट के प्रती उनके त्रुटीहीन सेवा को पीडियों याद किया जाएगा उनके निधन से गहरा दुख हुआ प्रधान मंत्री ने अपने दूसरे ट्वीट में कहा कि मनोहर पारिकर आधुने गोआ के निर्माता थे अपने मिलनसार व्यक्तित वर्सुलब स्वभाव की बदौलत वो सालों तक राज्जी के पसंदीदा नेता बने रहे उनकी जन समर्थक नीतियों ने गोआ को प्रगती की उलेखनिये उचाईयों तक पहुचाया प्रधान मंत्री ने कहा कि देश भारत के रक्षा मंत्री के रूप में उनके कारिकाल के लिए मनोहर पारिकर का सधा आभारी रहेगा जब वो रक्षा मंत्री थे तब भारत ने कई फैसले देखे जुन्होंने भारत की सुरक्षक शमताओं को बढ़ाया स्वदेशी रक्षा उत्पादन को बढ़ाया और पूर्विसानिकों की जीवन को बहतर बनाया लोगसबाद्यक्ष सुमित्रा महाजन ने मनोहर पारिकर के निधन पर शोक प्रकट किया है उन्होंने ट्वीट किया कि उर्जावान, इमांदार, कर्मट व्यक्तित्व को सादगी, सच्चाई, सोच, संकल्प, सततकारियों के लिए हमेशा उन्हें याद किया जाएगा रक्षा मंतरी निर्मला सीता रमन ने मनोहर पारिकर के निधन पर ट्वीट किया कि उन से बहुत कुछ सीखा है, वो निश्कपट, इमांदार और समवेदन शील राजनी ते कारिक करता थे उस सरल और जमीन से जुड़े थे रक्षा मंतरी के तौर पर सशस्तर बलो को आधुनिक और ताकतवर बनाने में उनका योगदान अद्वीतिय है इंद्रे मंतरे अनुंजेटली ने मनुहर पारिकर के निधन पर शोग जताते हुई ट्वीट किया मनुहर पारिकर के निधन की खबर सुनकर बहुत दुख हुआ वो लोगों के चहेते थे और हम सब ही उन्हें बहुत याद करेंगे विदेश मंतरी सुष्वा स्वराज ने शोग व्यक्त करते हुए कहा कि मनुहर पारिकर जी के देहांद का समाचार सुनकर बहुत दुख हुआ उन्होंने लिखा कि उनके लिए तो वो भाई की तरह थे इसलिए उनका निधन व्यक्तिगत क्षती है कॉंग्रस अद्दक्ष राहूल गांदी ने मनुहर पारिकर के निधन पर शोग जताते हुए उन्हें गोआ का चहेता बताया उन्होंने कहा कि पार्टीवार राजनीती से उपर उठकर सभी लोग पारिकर का मान सम्मान करते थे और बड़े सहसे वो एक साल तक बीमारी से लड़ते रहे वो गोआ के सबसे लोग प्रिय बेटों में से एक थे दुख कि इस घड़ी में मेरी समवेदनाए उनकी परिजनों के साथ है बेस्पी प्रमुख मावती ने कहा कि गोआ के मुख्य मंतरी और पूरवरक्षा मंतरी मनुहर पारिकर के निधन की खबर आती दुखत है अखली श्यादव ने कहा कि मनुहर पारिकर का जाना दुखत है पश्रिममंगाल के मुख्यमंत्री मम्ताबैनरजी ने ट्वीट किया कि गोआ के मुख्यमंत्री मनोहर परिकर जी के निधन से दुखी हूँ आंदे प्रदेश के मुख्यमंत्री चंद्रमाबुनाईटू ने ट्वीट किया गोआ के मुख्यमंत्री मनोहर परिकर के निधन पर बहुत दुख हुआ गोआ के मुख्यमंत्री मनोहर परिकर के निधन पर शोग जताते हुए बीजेपियदर शामिट शाह ने कहा कि भारत ने एक सच्चा देश भक्त खो दिया जिसका पूरा जीवन राश्ट और सिध्धान्तों को समर्पित था केंद्री ग्रीमंत्रे राजनात सिंग ने कहा कि उन्होंने बड़ी लगन के साथ देश और गोवा की सेवा की नेता पृतिपक शराज जी सभाय उकलाम नभी आजाद समेत कई और हस्तियों ने मनोहर परिकर्जी का हम सब के बीच में न रहना न केवल भारतिय जनता पार्टी के लिए देश के सारवजनिक जीवन के लिए अपूर्ण यक्षती है बचपन से एक कारे करता है नाते नीचे से काम करते करते राष्ट्र भक्ति के संस्कार के साथ मृत्यू परियंत सारवजनिक जीवन में अनेक बड़े-बड़े पदों पर रहने के बाउजुद भी निस्क लंक जीवन रहा उनका राइनेटिक जीवन पूरी तरह से सादगी से बरा हुआ था और उस मुल्यों के प्रति वह पूरे जीवन पर पूरी तरह से प्रतिबता रहे हैं और एक फार्म कान्विक्शन के एक ऐसे नेता थे दिन्हेक्षा सक्ति वाले नेता के रूप में उनकी एक्मान नेता थी और देखा होगा कि जीमन के अंतिम शनों तक बराबर अपने को उन्होंने सक्री बनाए रखने की पूशिस की शरीफ आदमी थे चाहे वो दोसरी विचार धारा के थे लेकिन बग्ति के तोर पर वो अच्छे थे और अच्छे पार्लिमेंटेरियन थे उनके इस अचानक मौत से सभी को दुख हुआ है और मेरी पूर्ण साहरन बोती उनके पूरी परिवर के साथ कई माइनों में एक आइडियल परसन थे एक इतने बड़े राजनेतिक हस्ती जो देश की रक्षामंतिर रहा हो जो गोवा की लंबे समय तक मुक्षामंतिर रहा हो और कभी प्लेन में जाए बाजू की वेक्ति को पता भी ना चले कौन साथ में जा रहा है वो एक अच्छे वेक्ति थे और अपनी चाप गोवा में रखे थे और वो डिफेंस मिनिस्टर के नाते भी बहुत अपने विचार अलग रखे चाहे वो कोई भी डिफेंस का मैटर हो बड़े संजिक दिसे उसको सुल जाने के कोशिश करते थे उन्ही के कारे और कृत्वर के करण गोवा में भारती जंता परटे की सरकार बनी बाद में परटे के आदेश के नुसरार उनने सरक्शें कि मंतरी पत की जिम्मेदारी ली और जब परटे ने आदेश दिया तो फिर सी वो गोवा की मुख्य podा पूर्तर यह उनकी विश्ष्ष्ष्टा थी जब डॉक्टर ने आगे कोई उपाय नहीं है ऐसा बताने के बाद भी लगातार काम करते रहना और पिछले मेहने में हमारे एनाइटी का शीलांग न्यास उनके घर में हमने किया और तब भी उनके जजबे को सलाम करने के लिए ही में गया था आज हम समने एक महान नेता को जरूर खोया है साथ में एक बहुत अच्छे इंसान को भी खोया है और इसी क्षती बरने के लिए मुझे लगता है बहुत आसाद नहीं होगा यह बहुत जरूरी है कि भारत की राज्जिती में मनोहर परिकर ऐसे लोग और हो IIT मुंबई के एक बहुत थी प्रभावी ग्राजुट इंजिनियर विचार धारा के प्रती समर्पित बहुत थी योग्य प्रसाशक कड़े फैसले लेने की छमता लेकिन सहजता, सादगी और पूर्ण इमादारी उन्होंने लगातार लोगों के लिए जो काम किया है मैं ऐसा मानता हूँ कि उसके कारण गोवा की और देश के राज्जिती में एक उनकी अलग छवी हम सब ने देखी यह व्यक्ति भारत मा का सच्चा सपूत था राश्ट्रिय स्वैम सेवक संग के प्रचारक से देश के रक्षा मंत्री और गोवा के मुख्यमंत्री पत तक पहुँचे मनोहर परिकर की छवी एक सीधे सादे सामान व्यक्ति की रही है उनकी शक्सियत सबसे जुदा थी मुख्यमंत्री बनने के बाद भी परिकर नहीं बदले जिससे वो जन्मानस के चहेते बने रहे उनकी लोगप्रियता ना सिर्फ राज्य बलकी देश भर में फैल गई उनकी पोशाक साधारन होती थी और हमेशा उनके पैरों में रहने वाले ट्रेड मार्क चपल ने उनके व्यक्तितो को बुलंद किया उन्होंने व्यक्तिगत हैसियत से आदर्श पेश कर राजनीती के प्रती चनता का भरोसा जगाया और परिकर उनके नायक बन गए 13 दिसंबर 1955 को जन में परिकर ने संग के प्रचारक के रूप में अपना राचनेतिक करियर शुरू किया IIT बंबई से इंजिनियरिंग में सनातक करने के बाद जीवन भर संग से जुड़े रहे मनोहर परिकर ने चुनावी राचनिती में 1994 में कदम रखा जब उन्होंने पंजी विधानसभा निर्वाचन शेत्र से BJP के टिकट पर चुनाव जीता वो जून से 9 बर 1999 तक गोवा विधानसभा में विपक्ष के निता रहे वो पहली बार 24 अक्टूबर 2000 में गोवा के मुख्यमंत्री बने लेकिन उनका कारेकाल केवल 27 फरवरी 2002 तक ही रहा इसके बाद 5 जून 2002 को उन्हें फिर से चुना गया और उन्होंने मुख्यमंत्री के रूप में सेवाई दी चार BJP विधायकों के 29 जनवरी 2005 को इस्तिफा देने के बाद उनकी सरकार अलपमत में आ गई 2012 राज्य में परिकर की लोगप्रियता की लहर लेकर आया और उन्होंने अपनी पार्टी को विधान सभा में 40 में से 21 सीटों पर जीत दिलाई वो फिर से राज्य के मुख्यमंत्री बने BJP की जीत की ले 2014 में भी बनी रही साल 2014 के चुनावी अभियान के लिए BJP की तरफ से प्रधान मंत्री पत के उम्मिद्वार के तौर पर नरेंद्र मोदी का नाम जोरशोर से उठाने वाले लोगों में भी वो प्रमुक्त थे कोवा में BJP की नेशनल एक्जिकेटिव में मनोहर परिकर ने नरेंद्र मोदी के नाम का प्रस्ताव रखा था तोर पर तीन साल से वाइं दी 2014 से 17 तक भारत के रक्षा मंत्री के कारेकाल के दौरान वो उत्तर प्रदेश से राज्य सभा के संसद रहे उन्होंने सेना के आधोनी की करन के लिए बेहतरीन काम किये गोवा विधहन सभा चुनाओं में पार्टी के बहुमत हासिल नहीं कर पाने पर वो मार्च 2017 में राज्य लोटे और गोवा फॉरवर पार्टी और M.G.P. जैसे दलों को गड़ बंधन सहयोगी बनाने में काम्याब रहे राज्य में एक बार फिर उनकी सरकार बनी फरवरी 2018 के बाद से उनकी तबियत खराब रहने लगी उन्हें तब इलाज के लिए मुंबई के लिलावती अस्पताल में भरती कराया गया वो बीते साल मार्च के पहले सब्ताह में इलाज के लिए अमेरिका गए जहां वो जून तक अस्पताल में रहे बीमारी के बावजूद उनका जोश परकरार रहा परिकर को राज्जे के धाचगत विकास और शिक्षा के शेत्र में किये गए उनके प्रियासों और केंद्रिये रक्षामंत्री के रूप में उनकी सक्रिय भूमिका के साथ ही 2004 में गोवा को अंतरराश्टिये फिल्म महुत्सों का आयोजनिस्थल बनाने के प्रियासों के लिए एक लोगप्रिये नेता के रूप में हमेशा याद किया जाएगा और बुलिटिन में आप खबरे लोगसभा चुनाओ से जुड़ी लोगसभा चुनाओ के लिए 11 अपरैल को होने वाले प्रत्थम चरण के चुनाओ के लिए आज सधी सूचना के साथ ही नामानकर प्रक्रिया शुरू हो गई है इस चरण में 20 राज्यों के इंक्यान में लोगसभा सीटों पर मतदान होना है इन सीटों पर नामानकर दाखिल करने के आखरी तारिक 25 मार्च होगी नामानकर पत्रों के जाँच अगले दिन यानि 26 मार्च को होगी 28 मार्च नामानकर वापसी के आखरी तारिक है पहले चरण में 11 अपरेल को 20 राज्यों की 90 सीटों पर मतदान होगा साथ चरणों में देश भर की लोग सवा सीटों पर वोट डाले जाएंगे और नतीजों का एलान 23 मई को होगा इसके लावान प्रदेश विधान सवा की सभी 175 अरुनाचर प्रदेश की सभी 60 सिक्किम की सभी 32 और ओडिशा की 147 में से 28 विधान सवा सीटों के लिए पहले चरण में 11 अपरेल को मतदान होना है और इनके लिए भी आज ही अधिसू चुना जारी हो गई है और चुनाओ कारिक्रम भी पहले चरण की लोग सभा सीटों के अनुरूप ही होंगे लोग सभा के पहले चरण के साथ होने वाले विधान सभा चुनाओ के लिए बीजेपी ने आथे प्रदेश की अधिस सीटों के लिए उमीद्वारों के नामों का एलान करेगी में आदर प्रिदेश में मुख्य विपक्षी दल, YSR कॉंग्रिस ने भी राज्य में 11 अप्राइल को होने वाले चुनाओ के लिए लोकसभा और विधान सभा की सभी सीटों के लिए अपने उम्मीद्वारों की सूची जारी कर दी है पार्टी ने लोकसभा की 25 सीटों में से 2014 में जीते सिर्फ दो उम्मीद्वारों को दो बारा टिकट दिया है बिहार में एंडिये गडबंधन ने आगामी लोकसभा चुनाओ के लिए सीटों के बटवारे पर फैसला ले लिया है पटना में कल बीजेपी, जनतादल यूनाइटिर और लोगजन शक्ति पार्टी के संयूत प्रेस कॉन्फरेंस में इसका एलान किया गया राज्य में बीजेपी और जेडियू दोनों 17-17 सीटों पर चुनाओ लडएंगी जबकि लजेपी बागी बची छे सीटों पर अपने उमीदवार उतारेगी इस बीच राज्य में औरंगाबाद, नवादा, गया जमूई में लोग सबचुनाओ के पहले चरण के मतदान के लिए अधिसूचना आज जारी हो गई है वहीं बिहार में महागडबंदन के बीच सीटों का पेच फसा हुआ है एक तरफ जहां आरज़ोडी और कॉंग्रेस की बीच सीटों को लेकर सहमती नहीं बन रही है वहीं न्सीपी ने कटेहार सीट पर अपना दावा ठोग दिया है और उमीदवार उतारने की घोशना कर दी है न्सीपी महासाचेव डीपी तरपाठी ने कहा कि कटेहार सीट न्सीपी के पास थी और जल्दी न्सीपी कटेहार में अपने उमीदवार की घोशना करेगी लिदम पर चुनाओं मैदान में उतरने का फैसला लिया बीजेपी के खिलाफ मोर्चा बंदी कर रही कॉंग्रेस पश्चि बंगाल के अलावा भी कई राज्जियों में गडबंधन करने में अससफल रही है रविवार शाम बंद कमरे में हुई पार्टी की बैठा के बाद प्रदेश कॉंग्रेस अद्ध्यक्ष स्वमेन मित्रा ने कहा कि पार्टी ने तैय किया है कि वो अपने संबान के साथ समझोता करके कोई तालमेलिया गडबंधन नहीं चाहती है और इस बीच बीएसपी प्रमुक मायवती ने साफ कहा है कि कॉंग्रेस उत्ता प्रदेश में भी पूरी तरह से स्वतंत्र है कि वो यहां की सभी सी सीटों पर अपने उमीदवार खड़ा करके अकेले चुनाओ लड़े उन्होंने खा कि उत्ता प्रदेश में एसपी बीएसपी और आरलडी का गडबंधन अकेले बीजेपी को पराज़त करने में पूरी तरह से सक्षम है उन्होंने लिखा कि कॉंग्रेस जबरदस्ती यूपी में गडबंधन के लिए साथ सीटे छोड़ने की भ्रांती ना पहलाए उन्होंने दोहराया कि उत्ता प्रदेश सहित पूरे देश में कॉंग्रेस सेब बीएसपी का कोई भी किसी भी तरह का तालमेल और गडबंधन बिल्कुल भी नहीं है उन्होंने पार्टी कार्य करताव से कॉंग्रेस की ओर से पहलाय जा रहे किसमे किसमे के भ्रम में नहीं आने के अपील की कॉंग्रस की पूरवी उत्तर प्रदेशी प्रभारी प्रयांका गांदी आसे राज़ में चुनाओ प्रचार अभ्यान की शुरुआत कर चुकी है प्रयाग राज में संगम तट पर उन्होंने पूझा अरचना की प्रियाग राज में मनईया घाट से कॉंग्रस महासचिव प्रियंका गादी वाडरा ने तीन दिवस्य गंगा यात्रा शुरू की जो वाना नसी के ऐसी घाट पर पूरी होगी महासचिव बनने के बाद प्रियंका दूसरी बार उत्तर प्रदेश के दोड़े पर हैं इस बार वो गंगा यात्रा के जरिये प्रियाग राज से वाना नसी तक सफर करेंगी प्रियंका बोट के जरिये 140 किलो मीटर का सफर करेंगी बीजेबी के नेता और केंद्रे मंत्रे अरुन जेटली ने विपक्ष परतीखा हमला करते हुए कहा कि उनका गठ जोड महा मिलावट गडबंधन है और ये देश की राजनीती के लिए खतरनाक है उन्होंने भरोसा जता है कि लोग महा मिलावट गडबंधन के बज़ाए एक स्थाई सरकार को चुन कर आगामे आमचुनाओं में सही फैसला करेंगे अनुन जेटनी ने एजिंडा 2019 पर अपने साथवे ब्लॉग में कहा कि अलग अलग नेताओं और राजनीतिक दलों की विचार धाराओं वाला महा मिलावट गडबंधन केवल राजनीतिक और स्थिर्टा का वादा कर सकता है अनुन जेटनी ने कहा कि इतिहास की बात करे तो भारत और भारतीयों के पास एक विकल्ब है उच्छे महीने की सरकार चुन रहे हैं या पांच साल की सरकार वो आजमाएं पर्खे हुए और काम करने वाले नेता या गैर नेताओं की अराजक भीड की बीच चुनाओ कर रहे हैं उन्होंने कहा कि क्या भारत ऐसी सरकार की उमीद कर रहा है जिसने वृद्धी विकास और गरीबी उन्मूलन तेज किया या ऐसी सरकार जिसने केवल खुद का भला किया उन्होंने कहा कि गड़नन निश्चित तोर पर केवल राजनीतिक और स्थरता का वादा करता है भारत में राजनीतिक स्पष्टितास, पष्टनीती, दिशानर्देशन, मजबूत और निर्नायक नित्रित्व होना चाहिए अगर हम इन में से किसी एक में लड़ खडाते हैं तो हम अपने लोगों और भविश्य की पीडियों को नीचे गिराएंगे भारत स्थर पर अब सरों को गवा नहीं सकता 15 मार्च को प्रधान मंतरी नरेंद्रमोदी न अपने ट्विटर अकाउंट पर एक वीडियो जारी करकी मैं भी चौकिदार मोहिम की शुरुआत की थी प्रधान मंतरी ने कहा था कि जो भी वेक्ती प्रश्चाचार के खिलाब लड़ रहा है वो चौकिदार है इस इक्रम में प्रधान मंतरी नरेंद्रमोदी के साथ बीजेपी अध्यक्ष, आमिच शाह, रेल मंतरी पियुष गोयर, स्वास्त मंतरी जेपी नडड़ा और कई अन्य नेताओं ने अपने नाम के आगे चौकिदार लगाया है उन्होंने मैं भी चौकिदार और चौकिदार फिर से हैश्टाग के साथ पोस्ट किया है विदेश मंतरी सुष्मास्वराज की दो दिन की मालदीव यात्रा का आज आखरी दिन है सुष्मास्वराज आज माले में मालदीव के राश्पती इबराहिम मौम्मद सोली से मुलाकात की माल्दीव के राश्पती के साथ मुलाकात में दोनों देशों के बीच पारस पर एक सहयोग को और बढ़ाने के उपाई उपर चर्चा हुई विदेश मंतरी सुश्मा सुराजनी राश्पती सोली के दिसंबर में भारत यात्रा के दौरान हुए समझोतों की समीक्षा की इससे पहले कल मंतरी स्तर की बैठक में दोनों देशों ने वीजा विकास पर योजनाओ और अक्षे उर्जा के क्षेतर में सहयोग के लिए सहमती जताई मालदीव के विदेश मंतरी ने भारत को उतकरश्ट साथ ही बताते हुए दोनों देशों के बीच रिच्टों को खास बताया उन्होंने कल मालदीव के विदेश मंतरी अब्दुल्ला शाहित से मुलागात की और मंतरी सतरिय सेयुक्त बैठक की और इसे के साथ फिलाल खबर दुपहर में इतना ही आपने रहे है राज्य सभा टीवी के साथ मस्कार